indore से सटे देपालपुर में गेहूँ की अलग किस्म की खेती की जा रही है। यह गेहूँ सामान्य गेहूँ से बिल्कुल अलग काले रंग का है। अधिकतर यह गेहूँ दूसरे राज्यों में होता है, लेकिन किसान वहाँ से खरीद कर लाया और प्रयोग के तौर पर खेती कर रहा है। देखिए ये रिपोर्ट। मध्य प्रदेश शासन खेती को लाभ का धंधा बनाने के उद्देश्य से किसानों को विभिन्न प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध करवाने में लगा हुआ है, तो वहीं किसान भी नई तकनीकों के माध्यम से नई नई तरह की खेती करने में लगा हुआ है। प्रदेश में एक और उन्नत किसान मोनू पटेल ने काले गेहूँ की खेती करना शुरू कर दी है। इंदौर जिले के गौतमपुरा क्षेत्र के एक गाँव तलावली में किसान ने अपने खेत में एक उन्नत किस्म का काला गेहूँ बोया है। किसान द्वारा काले गेहूँ के बीज पंजाब से महँगे दामों में खरीद कर लाए गए। यह गेहूँ सामान्यतः गेहूँ की तरह ही है, लेकिन इसका रंग काला है। बता दें कि काले गेहूँ की खेती प्रदेश में दूसरी बार होने जा रही है, जिससे यह किसान बेहद खुश भी है, क्योंकि काले गेहूँ बोने वाला यह किसान प्रदेश का दूसरा किसान होगा। मोनू पटेल की माने तो यह गेहूँ जिस तरह दिखने में अलग है, उसी तरह इसके फायदे भी अलग हैं।
और ये जो काला गेहूँ है, मैंने इसका सुन रखा था एक दो साल से और उसी में लगा हुआ था। उसके बाद मैं इसको मोहाली, जहाँ पे रिसर्च सेंटर है नाबी, उसमें इस काला गेहूँ इन्होंने निजात किया है, जिसका नाबी एमजी के नाम से इसका इसका गेहूँ का नाम है। और विभाग, कृषि विभाग के माध्यम से मुझे नौ किलो कुछ ये गेहूँ मिला है, जिसको मैंने अपनी श्री विधि से करीब एक बीघे में छः किलो बीज की बुआई करी है। इसमें जो प्रोटीन की जो मात्रा है वो अपने नॉर्मल जो गेहूँ है उससे अत्यधिक पाई जाती है। जैसे कि इसमें एंथोसिनन जो होता है वो अपने गेहूँ में पाँच से पंद्रह प्रतिशत होता है और इस गेहूँ में वही पंद्रह से एक सौ चालीस पीपीएम होता है। और इस गेहूँ में जिंक की मात्रा भी अत्यधिक पाई जाती है। और रिसर्च टीम बता रही है कि इस इसमें अभी आ, कैंसर, डायबिटीज़ और तनाव मुक्त रहने रहने के भी गुण हैं। अगर इस गेहूं का आटा हम खाते हैं तो, क्योंकि इसमें जितनी प्रोटीन की मात्रा, तो ये चीज़ें हमें इस इन बीमारियों से दूर रखने में भी ये कारगर साबित हो सकता है। अपनी जो नॉर्मल जो हमारी जो वैरायटी हम बोते हैं खाने के गेहूं की, सुजाता है, लोकवन है, लगभग उसी के बराबर है। और इसका जो उत्पादन है जो अभी बताया गया है वो 18 से 20 क्विंटल प्रति एकड़ का अभी ज्ञात है।
कुल मिलाकर समृद्ध मध्य प्रदेश की तरफ बढ़ रहे एमपी के किसान अब नई नई फसलों में रुचि दिखा रहे हैं। Bureau report, MP news, Indore.